Hello everyone, welcome to our channel. आज का ये वीडियो आपके साइंस के एग्जाम के लिए बड़ा ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि आज हम लोग केमिस्ट्री का लास्ट मिनट रिवीजन करने वाले हैं, वो भी मात्र 20 से 25 मिनट में। अगले 20 मिनट में आपको केमिस्ट्री से डर नहीं लगेगा। जितनी भी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो सारी हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर लेने वाले हैं। आपका पूरा केमिस्ट्री का रिविजन हो जाएगा। तीन चार घंटे की मैराथन देखने की जरूरत नहीं है, बस ये वीडियो आप शुरू से लेकर के एंड तक देखते हो तो आप आसानी से सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। उसी के साथ में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और देना चाहता हूं कि अगर आपको जैसे एक्टिविटीज देखनी है उसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी भी वीडियो मिल जाएगी, तो वो भी आप जाकर के देख सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट के हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं। तैयार हो जाओ, बीस मिनट है बस, बीस मिनट आंख बंद करके फोकस अगर देख लेते हो तो केमिस्ट्री पूरी खत्म है। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। एक भी ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं छोड़ूंगा जो कि आपके एग्जाम में आएगा और आपको नहीं आता होगा। इस वीडियो के बाद में तो कंप्लीट आने वाला है। बस एक छोटी सी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये जो वीडियो है ना अपने दोस्त के साथ में जरूर से शेयर कर देना, ताकि उसका भी फायदा हो, जितने ज्यादा बच्चों तक पहुंचे उतना ही अच्छा है। सो, सबसे फर्स्ट जो आता है वो आता है केमिस्ट्री में। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है हमारे एक रिएक्शन है, जो कि रिएक्शन है आपकी एक्टिविटी के ऊपर बेस्ड ये रिएक्शन है। इसके अंदर बेसिक है कि मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन मिलकर के मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाती है। तो अभी जब मैग्नीशियम ऑक्साइड बनती है तो इसमें आपको याद रखना है कि एक क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि ये जो मैग्नीशियम होता है रिबन, इसको हम लोग रब करते हैं पहले सैंड पेपर से। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जो मैग्नीशियम है ये हाईली रिएक्टिव होता है, जो एटमोस्फेयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है उसके साथ में मिलकर के क्या बना लेता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेता है, जिस वजह से अच्छे से जल नहीं पाता। तो इसको अच्छे से जलाने के लिए कि अच्छे से जल पाए इसलिए हम लोग इसे रबिंग करते हैं, जिससे कि मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर उससे हट जाए। फिर सेकंड जो क्वेश्चन बन सकता है वो ये है कि ये किस तरीके की फ्लेम के साथ में बर्न होता है, तो ये बर्न होता है व्हाइट डेजलिंग फ्लेम के साथ में बर्न होता है। देन फिर इसके बाद में जो इसका सेकंड पॉइंट आता है वो ये आता है कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन के अंदर क्या होता है कि दो कंपाउंड मिलकर के कोई एक नया कंपाउंड बनाते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर देखो ये है यहाँ पर क्विक लाइम। क्विक लाइम के अंदर जब आपने वाटर ऐड किया तो आपके पास में एक नया कंपाउंड बना है, वो बना है सी ए ओ एच टू, जिसको कि हम लोग स्लेक्ड लाइम भी बोलते हैं। और इसके साथ में हीट भी रिलीज हो रही है। जब हीट रिलीज होती है तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्सोथर्मिक, और जब हमें हीट देनी होती है तो इसको हम लोग बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है, इसके अंदर बेसिकली हमारा जो एक कंपाउंड है वो क्या होगा, दो या दो से ज्यादा कंपाउंड के अंदर स्प्लिट हो जाएगा। रिएक्टेंट हमारे पास में एक रहेगा, प्रोडक्ट एक से ज्यादा होंगे। जैसे कि यहाँ पर यह है फेरस सल्फेट है, फेरस सल्फेट का जो स्टार्टिंग के अंदर कलर है वो है ग्रीन कलर है, और इसके बाद में जब ये हीट करते हैं हम लोग ये कन्वर्ट हो जाता है फेरिक ऑक्साइड में, जिसका कि कलर हो जाता है ब्राउन। और इसके साथ में सल्फर ट्राईऑक्साइड भी निकलती है और सल्फर डाइऑक्साइड भी निकलती है। ये भी एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है, तो ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद में अगली जो आती है वो आती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब क्या होता है, इसमें जो हाईली रिएक्टिव मेटल होता है ना वो लेस रिएक्टिव मेटल को हटा करके उस कंपाउंड के साथ में वो अपना कंपाउंड बनाता है। जैसे कि यहां पर दिया हुआ है आयरन है, आयरन और यहाँ पर कॉपर सल्फेट है। कॉपर सल्फेट के साथ में रिएक्शन करके क्या होता है, यहाँ पे जो कंपाउंड बनता है वो बनता है F E S O four, मतलब फेरस सल्फेट बन जाता है। और इनिशियली इसका जो कलर होता है ये याद रखना कि इनिशियली कॉपर सल्फेट जो होता है ये ब्लू कलर का होता है, डीप ब्लू होता है। जब हम इसके अंदर आयरन डालेंगे तो आयरन डालने के बाद में इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा, वो किसमें चेंज हो जाएगा, लाइट ग्रीन में इसका कलर कन्वर्जन हो जाएगा। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है हमारे पास में double displacement reaction. Double displacement reaction क्या होता है भैया, इसके अंदर जैसे कि डिस्प्लेसमेंट में एक को हटा करके दूसरा आता ना, अब यहाँ पे क्या होता है कि दो के बीच में डिस्प्लेसमेंट होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर है Na2SO4 और है यहाँ पर BaCl2, ठीक है, बेरियम क्लोराइड। अब इसमें क्या हो रहा है कि जो बेरियम है वो क्या जा रहा है, सोडियम के जगह पर जा रहा है, और सोडियम क्या आ रहा है यहाँ पर क्लोरीन की जगह पर आ रहा है। तो एक नया कंपाउंड फॉर्म हो रहा है जिसके अंदर की दो मेटल अगर डिस्प्लेस होते हैं तो इसको डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। और इसके अंदर जो कंपाउंड फॉर्म होता है वो होता है हमारे पास में बेरियम सल्फेट, जो कि एक पीपीटी होता है व्हाइट कलर का, ठीक है। ये भी एक एक्टिविटी के ऊपर बेस्ड रिएक्शन है। ये सारी की सारी रिएक्शन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ऐसी रिएक्शन आ सकती हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है oxidising agent. Oxidising agent simple सा होता है कि जो सब्सटेंस जो कि ऑक्सीडाइज कर देता है दूसरे सब्सटेंस को, उसको कहते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जैसे कि यहाँ पर मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम को जब ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन हुआ तो ऑक्सीजन इसको ऑक्सीडाइज कर रही है मैग्नीशियम ऑक्साइड में। और आप इसके जो ऑक्सीडेशन नंबर है उससे भी देख सकते हो कि स्टार्टिंग के अंदर यहाँ पे जो मैग्नीशियम है इसका ऑक्सीडेशन नंबर है वो है प्लस ऑफ जीरो, लेकिन यहाँ पर जो इसका ऑक्सीडेशन नंबर है वो क्या है, यहाँ पे प्लस ऑफ टू है। तो मतलब कि एक तरीके ऑक्सीजन ने अपने आप को रिड्यूस किया और इसको क्या किया, ऑक्सीडाइज किया। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है ऑक्सीडि, मतलब कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ही है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन क्या होता है, तो oxidation is an the simple addition of oxygen या फिर रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, इन दोनों में से कुछ भी होता है तो वहां पे ऑक्सीडेशन होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर कॉपर है, कॉपर के साथ में ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है और यहाँ पे हमें मिल रहा है कॉपर ऑक्साइड, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ऑक्सीडेशन। फिर इसी तरीके से रिडक्शन क्या होता है, रिडक्शन बेसिकली होता है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन या फिर रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन रिडक्शन होता है। अब इन दोनों को अगर मिला दें तो एक नई रिएक्शन बनती है जिसको कि हम लोग कहते हैं रेडॉक्स रिएक्शन। अब रेडॉक्स रिएक्शन के अंदर क्या होता है कि one reactant get oxidised and the other reactant get reduce. एक इसके अंदर ऑक्सीडाइज होता है और जो एक रिएक्टेंट है वो रिड्यूस होता है। अब जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर दिया हुआ है कॉपर ऑक्साइड प्लस ऑफ यहाँ पे हाइड्रोजन है, ये यहाँ पे कन्वर्जन जब होता है तो इनमें हमें हमें कॉपर मिलता है और इसके साथ में वाटर रिलीज होता है। तो देखिए यहाँ पे जो नीचे वाला कन्वर्जन है कि यहाँ पर कॉपर ऑक्साइड से कॉपर में, तो ये क्या हो जाएगा, एक तरीके का रिडक्शन है, और वहीं पर ही हाइड्रोजन से वाटर का कन्वर्जन ये होता है ऑक्सीडेशन। अगर दोनों एक साथ है तो इसको हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारे पास में एसिड बेसिस एंड सॉल्ट। तो सबसे फर्स्ट जो है इनकी प्रॉपर्टीज इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली जो एसिड की प्रॉपर्टी है वो ये है कि ये ब्लू लिटमस को रेड लिटमस में चेंज कर देता है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, इसके सिंपल फॉर्म से याद रख सकते हो, बार से याद रख सकते हो। बार से कैसे याद रखोगे कि यहाँ पर ए है, ई का मतलब हो गया एसिड, और बी से आप लोग क्या याद रखोगे, बी से हो जाएगा ब्लू लिटमस को रेड में चेंज करेगा, एसिड चेंज करेगा। फिर इसके बाद में अगला जो है कि it conducts the electricity in aqueous solution के अंदर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। और इसकी जो पीएच है ये याद रखो कि जो एसिड होते हैं इनकी पीएच कहां से लेकर के कहां तक होती है, जीरो से सेवन तक इनकी पीएच होती है, और जितनी कम पीएच होती है उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। और फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि किस तरीके का टेस्ट होता है, सोर इन टेस्ट होते हैं। ये सिंपल सी पांच प्रॉपर्टी आपको याद रखना है। अब इसी तरीके से बेसिस की भी प्रॉपर्टी होती है, तो बेसिस की प्रॉपर्टीज हमें याद रखनी है कि किस लिटमस को कैसे चेंज करता है। तो ये रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करता है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो कि ब्लू के अंदर भी बी आता है और बेस के अंदर भी बी आता है, तो क्या होगा कि बेस है रेड को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। Then फिर इसके बाद में ये क्या रिलीज करता है, ये रिलीज करता है O H minus ions release करता है, और इसकी जो पीएच है वो होती है सेवन से लेकर के फोर्टीन तक इसकी पीएच होती है, और जितनी ज्यादा हाई पीएच होती है फोर्टीन के पास में होती है उतना ही ज्यादा वो स्ट्रॉन्ग बेस होता है। फिर इसके बाद में इसका टेस्ट कैसा होता है, होता है बिटर इन टेस्ट होता है। तो एग्जाम के अंदर आ सकता है कि डिफ्रेंशिएट या फिर differentiate the properties of acid and base, तो उसके अंदर आपको टेबुलर फॉर्म को बना करके एक्सप्लेन करना होगा। Then फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है reaction of acid with metal के साथ में कैसी रिएक्शन होती है। तो मेटल के साथ में आप सिंपल से याद रखो कि एसिड प्लस मेटल जो है वो देगा हमें मेटल सॉल्ट, और उसके साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी। अब ये जो हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है इसको चेक कर, कैसे करते हैं, इसको चेक करते हैं बर्निंग कैंडल को पास में लाते हैं। जब बर्निंग कैंडल पास में आती है तो ये जो हाइड्रोजन है ये पॉप साउंड के साथ में बर्न होती है। और ये जो इक्वेशन है ये एक्टिविटी के ऊपर बेस्ड इक्वेशन है, जो कि है zinc plus H two S O four will give us Z N S O four plus of यहाँ पर हाइड्रोजन रिलीज होती है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है कि मेटल कार्बोनेट या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट है उनके साथ में एसिड कैसे रिएक्शन करते हैं। तो इसका बेसिक फॉर्मूला याद रखिए कि acid plus metal carbonate hydrogen carbonate will give us metal salt, और उसके साथ में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है और उसके साथ में वाटर फॉर्म होता है। अब देखिए बेसिक रिएक्शन है कि Na2CO3 plus of यहाँ पर two times of HCl है, यहाँ पर आपको एक तो मेटल सॉल्ट मिल गया जो कि सोडियम क्लोराइड है, और इसके साथ में वाटर रिलीज हुआ, और इसके साथ में आप लोगों को मिली है कार्बन डाइऑक्साइड। अब कार्बन डाइऑक्साइड को किस तरीके से चेक करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड को चेक करने के लिए आपको जो लाइम वाटर है उसके अंदर आपको कार्बन डाइऑक्साइड को पास करना होगा। जब आप इसमें पास करेंगे तो इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा और यहाँ पे पीपीटी फॉर्म होगा व्हाइट कलर का, ये कलरलेस से मिल्की कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपको पता लग जाएगा कि ये जो रिएक्शन हो रही है ये कैसी है, इसके अंदर CO2 release हो रही है। ठीक है, समझ गए मेरी बात। Then फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में वो ये आता है, इलेवेंथ पॉइंट है इसका, वो ये है कि बेसिस प्लस जो मेटल कार्बोनेट है उनकी क्या रिएक्शन रहेगी, बेसिस की बेस कैसी रिएक्शन करेंगे। तो भैया बेस है ना, ये कोई भी रिएक्शन नहीं करते हैं मेटल कार्बोनेट के साथ में। Then फिर इसके बाद में जो अगली रिएक्शन आती है वो आती है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के अंदर क्या होता है कि एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं और वो बनाते हैं एक सॉल्ट और उसके साथ में वाटर रिलीज होता है। अब ये सॉल्ट दो तरीके के होते हैं, सबसे पहले होता है एसिडिक और एक होता है बेसिक सॉल्ट। तो एसिडिक कब होगा, एसिडिक जब होगा जब उसके पास में एक स्ट्रॉन्ग एसिड होगा और वहां पे वीक बेस होगा। अब जैसे कि मान लो कि आप कोई एक स्ट्रॉन्ग एसिड को ले लो और एक वीक बेस को ले लो, तो वीक बेस अपनी पावर ही नहीं दिखा पाएगा। इसीलिए क्या होता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड अपनी पावर दिखा करके उसको सॉल्ट का है वो क्या कर देता है, एसिडिक सॉल्ट कर देता है। अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर CuSO4, अब CuSO4 किस किस से मिलकर के बना हुआ है, CuSO4 बना हुआ है COH2 से, जो कि एक वीक बेस है, और इसके साथ में है H2SO4 hydrosulphuric acid, जो कि एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस, तो इसीलिए क्या हो गया, ये एसिडिक सॉल्ट हो गया। फिर इसी तरीके से अगर बेसिक सॉल्ट है तो बेसिक सॉल्ट के अंदर स्ट्रॉन्ग बेस होता है, वीक एसिड होता है। इसका एग्जांपल यहाँ पर सोडियम बाइकार्बोनेट, तो यहाँ पर सोडियम बाइकार्बोनेट में हम लोग जो यूज करते हैं वो करते हैं NaOH और उसके साथ में कार्बोनिक एसिड को यूज करते हैं, तो यहाँ पे ये फॉर्म हो जाता है। अब इसके बाद में जैसे कि अगर मान लो कि हम लोग दोनों ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग ले लेते हैं, जैसे कि NaOH और HCl, दोनों ही स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस हैं, तो इस केस के अंदर क्या होगा, इस केस के अंदर जो सॉल्ट है NaCl, ये क्या हो जाएगा, ये एक न्यूट्रल सॉल्ट हो जाएगा अगर हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड या फिर स्ट्रॉन्ग बेस लेते हैं। और इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आती है हमारी पीएच स्केल। पीएच स्केल क्या होता है, बेसिकली स्केल होती है जिससे कि हम लोग मेजर करते हैं कि कितने H प्लस आयन है एक्वस सॉल्यूशन में। अब इसकी अलग अलग रेंज होती है, जैसे कि अगर एसिड है तो एसिड के लिए इसकी रेंज होती है जीरो से लेकर के सात तक, और अगर न्यूट्रल है, न्यूट्रल पॉइंट रहता है इसका सात के ऊपर, और वहीं पर ही जो बेस की रेंज है वो होती है सेवन से लेकर के फोर्टीन तक। अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि पीएच ज्यादा होने से इसका मतलब ये नहीं होता कि वो स्ट्रांग है। जैसे कि एसिड के केस में अगर हम लोग बात करें तो एसिड के केस के अंदर जितनी कम उसकी पीएच होती है उतना ही ज्यादा वो स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, और वहीं पर अगर बेस की बात करें तो बेस के अंदर H प्लस के आयंस जो हैं वो होते ही नहीं, OH माइनस के आयन होते हैं, इसीलिए उसकी पीएच ज्यादा होती है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि आप लोग अगर इसको डाइल्यूट करते हो कि water dilute acid and pH increase, जैसे कि अगर आप वाटर डालते रहते हो एसिड के अंदर तो उस केस के अंदर उसकी जो पीएच है वो इंक्रीज होती है। इंक्रीज होने का मतलब यह है कि उसकी जो पावर है एसिड की वो रिड्यूस होती है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है फोर्टीन्थ वाला पॉइंट है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि एसिड प्लस वाटर जो है, जैसे कि आपने एसिड को बीकर में ले रखा और उसके अंदर वाटर डाल रहे हो तो ये कभी नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर vigorous amount of heat release होगी और जो बीकर है वो ब्रेक हो सकता है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको क्या करना है, वाटर के वाटर को बीकर में लेना है और उसके अंदर एसिड को मिक्स करना है, जिससे कि जो हीट होगी वो वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन हीट इसमें रिलीज होती है। तो ये जो रिएक्शन है ये होती है एक्सोथर्मिक। एंडोथर्मिक रिएक्शन का मतलब होता है जिसके अंदर कि हम लोग हीट दे रहे हैं खुद से, इसके जब भी हीट हमें मिले तो वो होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है क्लोर एल्किल प्रोसेस। ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी याद कर लो। अभी इस रिएक्शन को आप याद रखोगे कि क्या होता है, बेसिकली होता है कि when the electricity is passed through an aqueous solution of a sodium chloride, जो कि ब्राइन सॉल्यूशन होता है, It decomposes to form sodium hydroxide. ये डिकम्पोज हो जाता है, जैसे कि ब्राइन सॉल्यूशन होता है वो डिकम्पोज हो जाता है किसके अंदर, सोडियम हाइड्रोक्साइड में। और जो इसकी रिएक्शन होती है वो ये होती है two times of NaCl aqueous plus of यहाँ पर H2O, ये देता है हमें NaOH, और उसके साथ में क्लोराइड भी गैस निकलती है और हाइड्रोजन गैस भी निकलती है। अब कौन सी कौन सी गैस किसके ऊपर निकलती है, एग्जाम में एमसीक्यू में आ सकता है क्लोरोएल्किल प्रोसेस में। तो क्लोरोएल्किल प्रोसेस के अंदर एनोड के ऊपर जो गैस निकलती है वो निकलती है क्लोरीन गैस निकलती है, और वहीं पर ही जो कैथोड है इसके ऊपर जो गैस निकलती है वो निकलती है हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। Then फिर इसके बाद में नेक्स्ट है कि बेसिक आपको इनके फॉर्मूला याद होने चाहिए, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, जैसे कि जो ब्लीचिंग पाउडर है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है CaOCl2, और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है बेकिंग सोडा है, बेकिंग सोडा का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है NaHCO3, और जो वॉशिंग सोडा है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है Na2CO3 dot ten of H two O. इसमें याद रखना कि इसमें जो dot ten of H two है ये क्या है, ten crystal molecules of water है। Then फिर इसके बाद में इसका अगला कंपाउंड आता है वो आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस में आपको इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला याद रखना है जो कि होता है C S O four dot half of H two O, और इसके साथ में जब आप वाटर को ऐड करते हैं तो इनिशियली कैसा होता है, ये व्हाइट पाउडर होता है, लेकिन जब आप इसमें वाटर ऐड कर देंगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, वो हो जाता है जिप्सम में। जिप्सम का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C S O four dot two of H two O, जो कि एक हार्ड मास सॉलिड होता है, मतलब कि ये हार्ड सॉलिड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और इसका यूज हम लोग लेते हैं जैसे कि टॉयज वगैरह बनाने में ले लिया, अगर हाथ टूट जाता है तो वहां पे भी जिप्सम को ही यूज किया जाता है। Then फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में मेटल्स एंड नॉन मेटल आते हैं। तो मेटल की प्रॉपर्टीज आपको याद रखनी, सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है कि मेटेलिक लस्टर होते हैं, साइन करते हैं। सेकंड है कि हार्ड होते हैं, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, वो ये है कि सोडियम, पोटेशियम, लिथियम ये जो है ये क्या है, ये एक सॉफ्ट मेटल है। और उसी के साथ में मेटल्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं क्योंकि इनके पास में फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी को आसानी से कंडक्ट कर देते हैं। और उसी के साथ में गुड कंडक्टर ऑफ हीट होते हैं, लेकिन इसमें एक्सेप्शन क्या है, एक्सेप्शन है लीड और मरकरी का। लीड और मरकरी अच्छे कंडक्टर नहीं होते हीट के। फिर इसके बाद में इनकी दो प्रॉपर्टी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो है डक्टिलिटी की। डक्टिलिटी होता क्या है, बेसिकली प्रॉपर्टी बाय विच की जो मेटल है उनको हम लोग वायर में कन्वर्ट कर पाते हैं, यही जो प्रॉपर्टी है इसी को ही डक्टिलिटी कहा जाता है। फिर उसके बाद में दूसरी जो प्रॉपर्टी वो है मैलिएबिलिटी। मैलिएबिलिटी बेसिकली कैसी प्रॉपर्टी है जिससे कि हम लोग किसी भी मेटल को उसको शीट्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं मैलिएबिलिटी, ठीक है। अब इसके बाद में मेटल्स की रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। मेटल की सबसे पहली जो रिएक्शन है वो है रिएक्शन विद ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, तो मेटल प्लस ऑक्सीजन जो है वो हमें देंगे मेटल ऑक्साइड देंगे। जैसे कि कॉपर है, कॉपर को ऑक्सीजन के साथ में जब करवाएंगे तो यहाँ पर हमें कॉपर ऑक्साइड मिलेगी। अब यहाँ पे एक पॉइंट नोट करके लिख लेना कि यहाँ पर जो गोल्ड है मतलब AU और जो Pb है, गोल्ड और लेड है, ये ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन नहीं करते हैं। ये नोट करके लिख लो कि गोल्ड और जो Pb है ये ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन नहीं करते हैं।
देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है वाटर। वाटर के साथ में रिएक्शन कैसी होती है? वाटर के साथ में जब इनकी रिएक्शन होती है तो मेटल प्लस वाटर जो होता है, सबसे पहले मेटल ऑक्साइड बनती है और उसके साथ में हाइड्रोजन गैस फॉर्म होती है। फिर अगेन ये नेक्स्ट स्टेप में होता है मेटल ऑक्साइड प्लस वाटर, तो मेटल ऑक्साइड प्लस वाटर के बाद में मेटल हाइड्रोक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि इसका फाइनल प्रोडक्ट है वाटर के साथ में। आप सीधा लिख के आएंगे एग्जाम के अंदर, मेटल प्लस वाटर जो है वो हमें देगा मेटल हाइड्रोक्साइड। अब इसके एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे हमने लिया है कि कैल्शियम है, कैल्शियम के साथ में जब हम वाटर को ऐड करते हैं तो हमें मिलता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और उसके साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। और यहाँ पे नोट करके एक पॉइंट लिखा हुआ है, वो ये है कि लेड, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड जो हैं ये रिएक्ट नहीं करते वाटर के साथ में, ये कोई भी रिएक्शन नहीं देते हैं। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कि मेटल को अगर हम एसिड के साथ में करवा लेंगे तो अभी अभी हम लोग एसिड वाले चैप्टर में ये पढ़ के ही आए, वही रिएक्शन है। मेटल प्लस एसिड जो है वो हमें मेटल सॉल्ट देंगे और उसके साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। देन फिर इसके बाद में जो आता है वो आता है aqua regia. Aqua regia basically simple mixture होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड का और कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड का थ्री रेशियो वन में। ठीक है, समझ गए मेरी बात? ये सिंपल सी थी मेटल की प्रॉपर्टीज। अब इसके बाद में आती है नॉन मेटल की प्रॉपर्टी। तो नॉन मेटल की जो प्रॉपर्टी है सबसे पहले तो यह है कि ब्रिटल होते हैं या आसानी से टूट सकते हैं। सेकंड होता है कि नॉन सोनोरस होते हैं, नॉन लस्ट्रस होते हैं, ना ही तो इनके पास में शाइन होती है, ना ही ये जो है साउंड इफेक्ट जनरेट करते हैं। वहीं पर ही मेटल जो है वो जनरेट करते हैं, तो ये ऐड कर लेना, सोनोरस होते हैं मेटल। और फिर इसके बाद में अगला पॉइंट है कि इनकी लो डेंसिटी होती है, ये नॉन मैलिएबल होते हैं, नॉन डक्टाइल होते हैं, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है, वो ये है कि ग्रेफाइट जो है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। ये आपको एक्सेप्शन जरूर से याद रख लेना, जितने भी एक्सेप्शन बताए ना इनको साथ में याद करते चलो। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है क्लोराइड। क्लोराइड को आपको याद रखना है कि क्लोराइड के केस के अंदर क्या होता है कि नॉन मेटल प्लस जो क्लोरीन है वो हमें देंगे नॉन मेटल क्लोराइड। अब जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर आ जाएगा कि हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन जो है वो हमें देगा टू टाइम्स ऑफ HCl। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कि नॉन मेटल प्लस ऑक्सीजन जो है ये हमें देंगे नॉन मेटेलिक ऑक्साइड। जैसे कि कंबशन रिएक्शन दिया हुआ है यहाँ पर, कार्बन प्लस ऑक्सीजन जो है ये हमें देगा कार्बन डाइऑक्साइड। समझ गए? बहुत ही सिंपल सिंपल सी रिएक्शन है इसकी। तो एक तो है क्लोरीन के साथ में, क्लोरीन के साथ में क्लोराइड देंगे और वहीं पर ये ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन के साथ में उसकी ऑक्साइड देंगे नॉन मेटेलिक ऑक्साइड। फिर इसके बाद में जो अगला आता है पॉइंट वो है एम्फोटेरिक ऑक्साइड का कि भैया एम्फोटेरिक ऑक्साइड होती क्या है। तो amphoteric oxide basically metal oxide that react with the acid as well as base, जो कि एसिड के साथ में भी रिएक्शन करती हैं और बेस के साथ में भी रिएक्शन करती हैं, उनको हम लोग कहते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर है यहाँ पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया, जिंक ऑक्साइड हो गया, ये जो दोनों ऑक्साइड होती हैं ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड हैं कि एसिड के साथ भी रिएक्ट करती हैं और बेस के साथ भी रिएक्ट करती हैं। देन फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कार्बन। कार्बन की दो प्रॉपर्टीज होती है। सबसे पहली होती है कैटिनेशन। कैटिनेशन का मतलब होता है कि वो खुद का खुद से बॉन्ड बना सकता है, उसको किसी और की रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर दूसरा जो है वो है tetravalent. Tetravalent basically four bond होते हैं हर एक एलिमेंट के साथ में, किसी के भी साथ में चार बॉन्ड बना सकता है और खुद के साथ में सिर्फ और सिर्फ ये तीन बॉन्ड बना पाएगा। ये याद रखना कि कार्बन है खुद के साथ में सिर्फ और सिर्फ तीन बॉन्ड बनाते, चार बॉन्ड नहीं बनाता।
फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है कार्बन की रिएक्शन है, वो बड़ी ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली जो हमारे पास में रिएक्शन आ रही है वो आ रही है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सब्स्टिट्यूशन के रिएक्शन से सिंपल सा नाम हो रहा है कि सब्स्टिट्यूट करना है। अब सब्स्टिट्यूट क्या करना है, यहाँ पर आप लोग क्लोरीन को लेंगे और जो हाइड्रोजन है क्लोरीन को वहां पर लगा देंगे और हाइड्रोजन को वहां से हटा देंगे। तो इस रिएक्शन को ध्यान से देखो, इसके अंदर क्या हो रहा है कि C H four plus of C L two और सनलाइट की प्रेजेंस में हो जाते हैं C H three C L के अंदर और उसके साथ में एच सी एल रिलीज हो जाता है। समझो मेरी बात कि यहाँ पर एक हाइड्रोजन था, हाइड्रोजन को हटा करके हम लोग यहाँ पर Cl लगा देंगे तो ये जो रिएक्शन हो जाएगी हो जाएगी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब जो दूसरी रिएक्शन है वो है ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ऑक्सीडेशन रिएक्शन के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि अल्कोहल है उसको एल्डिहाइड के अंदर हम लोग कन्वर्ट करते हैं। अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पर यहां पर मैंने लिया है कि इथेनॉल है C H three C H two O H और इसको हम लोग जो इसके मतलब कि कैटलिस्ट हैं जैसे कि एल्कलाइन के एम एन ओ फोर या फिर acidic K two C R two O seven जो कि एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करते हैं और ये जो अल्कोहल है इसको इथेनॉइक एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। देन फिर अगली वाली जो रिएक्शन है ना इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लो क्योंकि एग्जाम के अंदर ये आ सकती है। तो देखो एडिशन रिएक्शन क्या होता है, बेसिकली सिंपल सा ही होता है, addition of a hydrogen to the unsaturated carbon to form the saturated carbon की अनसैचुरेटेड कार्बन को सैचुरेटेड कार्बन बनाने के लिए जो रिएक्शन होती है वो क्या होती है, वो होती है एडिशन रिएक्शन। अब हम लोग देखते हैं कि कैसे इसका रिएक्शन होता है। तो देखिए यहां पर जो सबसे फर्स्ट है कि आप देख रहे हैं कि यहां पर ये अनसैचुरेटेड है, इसके पास में डबल बॉन्ड है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो सी डबल बॉन्ड सी है ना इसको है ना हाइड्रोजन लाएंगे और एक एक हाइड्रोजन इनको दे देंगे और इनका जो बॉन्ड है वो तोड़वा देंगे, ठीक है। वही हम लोगों ने किया, यहां पर हाइड्रोजन लाए, हाइड्रोजन इसके साथ में जोड़ दिया, तो यही जो रिएक्शन होती है होती है एडिशन रिएक्शन होती है। और यहां पे बात ध्यान रखने वाली यही है कि एक मोल हाइड्रोजन जो है वो एक जो बॉन्ड है उसको तोड़ने के लिए काम में आता है, डबल बॉन्ड को, और अगर दो मोल हाइड्रोजन है वो रिक्वायर्ड होती है तीन जो ट्रिपल बॉन्ड होते हैं ना उनको तोड़ने के लिए। याद रखना कि दो मोल रिक्वायर्ड होंगे ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ने के लिए, डबल बॉन्ड के लिए सिर्फ और सिर्फ एक मोल हाइड्रोजन का रिक्वायर होगा। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। क्या होते हैं भैया सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन? वो होते हैं जैसे कि एल्केन होते हैं, इसमें एल्केन होते हैं जिनके अंदर के सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड रहता है कार्बन कार्बन के बीच में, और जो इनका जनरल फॉर्मूला है वो होता है हमारे पास में C N H two N plus two होता है। और वहीं पर जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं ये होते हैं एल्कीन। एल्कीन के अंदर सिंपल सा डबल बॉन्ड होता है कार्बन और कार्बन के बीच में, और इनका जो जनरल फॉर्मूला है वो होता है हमारे पास में सी एन और एच टू एन। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है एल्काइन। एल्काइन क्या होता है? बेसिकली एल्काइन वो होते हैं जिनके बीच में कि कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, सी ट्रिपल बॉन्ड सी, और जो इनका जनरल फॉर्मूला होता है वो होता है C N H two N minus two. फिर इसके बाद में जो अगला पॉइंट है वो है होमोलोगस सीरीज। तो होमोलोगस सीरीज की डेफिनेशन याद रखना। होमोलोगस सीरीज की डेफिनेशन ये है कि series in which every succeeding compound differ by the CH2 और 14 एटॉमिक मास यूनिट की ऐसी सीरीज जिसके अंदर की जैसे कि पिछले वाले से अगले वाला जो मेंबर है वो सिर्फ और सिर्फ एक CH2 का डिफरेंस हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं होमोलोगस सीरीज। जैसे कि यहाँ पर हमने एल्केन की सीरीज ली है तो एल्केन के अंदर सबसे पहला मेंबर है CH4 जो कि मीथेन है। अब अगर आप इसके अंदर CH2 add कर दोगे तो इसका नेक्स्ट मेंबर बन जाएगा जो कि हो जाएगा ईथेन, जो कि आप लोग इसके फॉर्मूला से भी देख सकते हो C N H two N plus two. इसके अंदर एन की वैल्यू टू रखोगे तो आपके पास में जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा सी टू एच सिक्स। फिर इसी तरीके से आप लोग इसके अंदर सी एच टू ऐड करेंगे तो इसी तरीके से सीरीज आगे चलती रहती है। फिर इसके बाद में हमारे पास में आते हुए आता है कार्बोक्सिलिक एसिड। तो कार्बोक्सिलिक एसिड जो होता है इसके फंक्शनल ग्रुप का स्ट्रक्चर याद रखो, वो होता है सी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, फिर उसके साथ में OH रहता है। जैसे कि ब्यूटेनोइक एसिड है तो इसके अंदर ब्यूट का मतलब होता है चार कार्बन और ओइक एसिड इसका होता है सफिक्स। इसी तरीके से कीटोन जो है, कीटोन के अंदर ओ एन ई इसका सफिक्स होता है और जो इसका स्ट्रक्चर होता है वो होता है एल्काइल ग्रुप होता है आर का मतलब, और इसके साथ में सी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और उसके साथ में एल्काइल ग्रुप होता है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आते हैं वो आते हैं डायमंड। डायमंड की बेसिक प्रॉपर्टीज याद रखें कि बेसिक कैसा होता है, क्या उसका स्ट्रक्चर होता है। तो डायमंड जो होता है इसके अंदर जो each carbon atom is bonded to the four carbon atom and form the three D structure, इसमें थ्री डी स्ट्रक्चर फॉर्म होता है। और वहीं पर ही जो ग्रेफाइट होता है, ग्रेफाइट के अंदर each carbon is bonded to the three carbon atom and form the hexagonal array. और इसके अंदर क्या होता है कि तीन कार्बन के साथ में बॉन्डिंग होती है और इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है हेक्सागोनल एरे होता है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है, it is the hardest substance on the earth, ये सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है अर्थ के ऊपर। और वहीं पर ही जो ग्रेफाइट है वो स्मूथ और स्लिपरी होता है। और इसके साथ में जो डायमंड है ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है क्योंकि इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट नहीं होते। और वहीं पर ही जो ग्रेफाइट होता है इसके अंदर ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है क्योंकि इसके अंदर एक फ्री इलेक्ट्रॉन अवेलेबल होता है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आते हैं सोप। सोप का क्या काम होता है, कहां पर हम लोग इसको यूज करते हैं? तो जो सोप है ये सिर्फ और सिर्फ वर्क करते हैं डिस्टिल्ड वाटर में, या फिर आप इसे कह सकते हो सॉफ्ट वाटर में ही ये काम करती है। जैसे अगर आप इसको हार्ड वाटर में यूज करते हो तो ये स्कम फॉर्म कर देते हैं, जैसे कि फटा हुआ दही होता है ना, दही के जैसा से बन जाता है। तो इसीलिए हार्ड वाटर के अंदर वर्क नहीं करता। तो हार्ड वाटर के अंदर हम लोग यूज करते हैं डिटर्जेंट को। Detergent soft water as well as hard water में यूज में लिया जाता है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन। एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन के अंदर सिंपल सा है, आप एक एसिड लेंगे जो कि हो जाएगा C H three C O H और फिर इसके साथ में एक अल्कोहल ले रखा है आपने, और H two S O four catalyst की प्रेजेंस में जब ये रिएक्शन होती है तो हमें एक स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस मिलता है जो कि होता है C H three C double bond C O C H two होता है। और इसके बाद में एस्टर जो होता है ये एक फ्रूट स्मेलिंग सब्सटेंस होता है। और इसके बाद में जो सपोनिफिकेशन रिएक्शन होता है इसमें एस्टर है और उसके साथ में अगर आप बेस को ऐड कर देते हो तो आपको मिलता है एल्कोहल और उसके साथ में सोप फॉर्म हो जाती है। और अगर आपने यहां तक देखा है तो the end जरूर से लिखना और उसी के साथ में बायोलॉजी के लिए ये वाली वीडियो देख लेना और फिजिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए ये वाली वीडियो देख लेना और नेक्स्ट वीडियो आपको फिजिक्स का रिवीजन मिल जाएगा।